जै श्री कृष्णा आज मैं आपको प्रेम प्रसंग का एक ऐसा अचूक उपाय बताऊंगा जिसको करने के बाद आपके पती अगर आपसे विमुख भी हो गए हो या किसी गैरस्त्री के प्रेम में पढ़ गए हो तो भी आपके वश में रहेंगे ये उपाय कुछ ऐसा है जो कि आपके पती को बांध कर रखेगा आपके साथ मैंने अकसर देखा है कि जो पुरुष्वर्ग है वो उनका रुझान दूसरी स्त्रियों में जादा होता है तो जब ऐसा आपको लगे कि आपके पती किसी और गैरस्त्री के तरफ विमुक हो रहे हैं तो ये छोटा सा प्रियोक कर दीजिए आपको करना इतना है कि जो आपका मासिक धर्म हो उसका पहला दिन उस मासिक धर्म के कपड़े को आपको काले तिल में लपेटना है काले तिल उसमें डालनें आपको कपड़े में और जो है वो कपड़ा आपको किसी ऐसी जगह पर गार देना जहांपर कि कोई आता जाता ना हो ये आपको तीन बार करना है और याद रहे हैं सिर्फ पहले दिन का कपड़ा होना चाहिए ये आप कीजगा तो जितनी भी परिशानिया हैं जितनी भी आपकी दिक्कते हैं या पती कहना ना मानते हो तो भी ये जो अच्चु कुपाई है ये काम करेगा अक्सर मही लाएं पूछती हैं कि ये कौन से दिन करना है और क्या समय होना चाहिए क्या वार नक्षेक्तर सब देखना पड़ेगा तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है सिर्फ आपको पहले दिन का जो आपका मासिक आए उस दिन आपको उस कपड़े पर थोड़ से काले तिल डाल देने हैं और उसको किसी ऐसी जगे पर गाड करा जिए जहां पर की कोई आता जाता ना हो कोई ऐसा खंडर हो कोई ऐसा जंगल हो वाँ पर भी आप फैक्स सकते हैं और उसके बाद बिना पीछे देखे वापिस आ जाए इसके बाद हफते भी तर आपको इसका असर दिख जाएगा अगर फिर भी कोई दिक्कत परिशानी आए तो मुझे कॉल कीजेगा 860-784-9162 पर